Hello everyone, welcome back to our channel CCIM maths tutorial. तो आज हम पढ़ रहे हैं एक्सरसाइज 3.3 Indefinite Integration का Class 12 मैथमेटिक्स पार्ट 2। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस कर दो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 चल रहा है हमारा, उसमें का प्रॉब्लम 6। तो integral root of x minus three into seven minus x d x. तो let I equals to integral लिखना है हमें यहाँ पे x माइनस थ्री और seven minus x d x, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई कर लो, सबको आता है इसका multiplication, right. X into seven minus x minus three into seven minus x बराबर है डी एक्स माइनस, यहाँ पे देखो अभी कैसे मल्टीप्लाई करोगे आप, सेवन इंटू एक्स कितना होता है यहाँ पे seven x, we have to write here seven x minus x into x x square. अब ये थ्री से मल्टीप्लाई करो, थ्री सेवन ज़ा twenty one minus minus plus three x और यहाँ पे डी एक्स बराबर। चलो तो नेक्स्ट इसमें देखो इंटीग्रल आपको क्या करना है, पहले माइनस एक्स स्क्वायर लिखना है, बाद में सेवन एक्स और ये थ्री एक्स कितना हो रहा है टोटल मिला के सात और तीन दस, तो टेन एक्स और बाद में माइनस ट्वेंटी वन और ये डी एक्स। आपको पता है कि एक क्वाड्रेटिक फॉर्म दिख रहा है, ठीक है, क्वाड्रेटिक, तो इसको आपको सबसे पहले ये माइनस बाहर लेना है, ठीक है। ये माइनस वन जो है इसको हम इस तरीके से माइनस कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक्स स्क्वायर। मैंने इस तरीके के प्रॉब्लम पहले पढ़ाए है, वन अपॉन क्वाड्रेटिक वाला फॉर्म, तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल वाला, a x square plus b x plus c वाले इसमें बोला था आपको, ठीक है। तो वहाँ पे बोला था आपको एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ऑलवेज क्या चाहिए, थर्ड टर्म फाइंड करने के लिए वन चाहिए। तो यहाँ पे भी वैसे ही कर रहे हैं हम, तो ये निकाल लिया मैंने माइनस बाहर, तो ये plus changes to minus ten x minus changes to plus यहाँ पे ट्वेंटी वन और यहाँ पे हो गया है डी एक्स, राइट। तो यहाँ पे यहाँ तक कर, तो देखो यहाँ पे हो चुका है यहाँ तक के। अब यहाँ पे आपको थर्ड टर्म निकालना है, root of minus minus x square minus ten x plus twenty one. तो थर्ड टर्म निकालना है आपको यहाँ पे, सॉरी थर्ड टर्म निकालना था, तो थर्ड टर्म हम निकालेंगे यहाँ पे। थर्ड टर्म, थर्ड टर्म कैसा होता है, one by two into coefficient of x, x का कोएफिशिएंट माइनस टेन है, चलो, और ये होल स्क्वायर कितना हो रहा है, ये टू फाइव द टेन माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। तो थर्ड टर्म हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं और सब्ट्रैक्ट करते हैं। कहाँ पे ऐड करना है, देखो ये फर्स्ट टर्म सेकंड यहाँ पे ऐड करना है, वहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना है तुरंत। तो इसके बाद हम्म, हाँ, तो क्या है यहाँ पे I equals to integral root of minus in bracket x square minus ten x, ये सेकंड टर्म, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फाइव करो, ऐड करो और बाद में क्या करते हैं हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, माइनस ट्वेंटी फाइव और ये प्लस ट्वेंटी वन एंडिंग में आपको लिखना है। यस, चलो तो हो गया यहाँ तक के, आ गया समझ में, इतना क्लियर है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप इंटीग्रल, ये माइनस पहले बाहर ही रख, ठीक है। तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तीनों का एक ग्रुप बनेगा, ये दोनों का बनेगा। तो इसमें क्या हो रहा है कि ये x square minus ten x twenty five can be written as five का स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसे लिख लो फाइव का स्क्वायर, ये लिखना पड़ता है क्योंकि आप एक फॉर्मूला है A square minus two A B plus B square, बराबर एक्सपेंशन होता है। चलो माइनस ट्वेंटी फाइव और प्लस ट्वेंटी वन कितना होता है, पच्चीस में से इक्कीस गए तो फोर, माइनस फोर, बड़े नंबर का साइन, और ये फोर को भी स्क्वायर फॉर्म में अरेंज करना होगा। लेकिन ये एक चीज़ ध्यान में रखो, क्या हो रहा है अभी यहाँ पे, एक मिनट, ये बड़ा ब्रैकेट, हाँ यहाँ पे क्या हो रहा है अभी, ये तीन, ठीक है, ये तीन का ग्रुप और ये दो का ग्रुप मिला के एक नंबर मिल गया हमें। यहाँ पे एक फॉर्मूला अप्लाई होगा, यहाँ पे कौन सा, A square minus two A B plus B square, A minus B whole square लिख सकते हैं इसको, सीरियसली सॉरी यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं हम माइनस, देखो ये क्या हो रहा है, थोड़ा ब्रैकेट बढ़ा लेता हूँ मैं इस तरीके से, हाँ x minus five whole square बोला था मैंने यहाँ पे, एक्स लिखो, बीच वाला साइन और ये number whole square, minus four can be written as two का स्क्वायर, ब्रैकेट कंप्लीट, और ये डी एक्स। अब क्या करना है आपको, ये माइनस मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ये माइनस अगर मल्टीप्लाई कर रहा है इसका मतलब क्या होगा, ये साइन चेंज होगा, देखो यहाँ पे माइनस आएगा, ठीक है, और ये माइनस का क्या बनेगा प्लस, इस तरीके से होगा x minus five whole square minus minus plus और ये टू का स्क्वायर डी एक्स। सभी को पता है कि पहले क्या आएगा, अभी टू स्क्वायर आएगा क्योंकि वो प्लस है, ठीक है, तो पॉजिटिव वाला हम पहले लिखते हैं two square minus x minus five whole square d x, हो गया इतना। अभी परफेक्ट यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला अप्लीकेबल है, तो यहाँ पे हम करेंगे using, using integral root of A square minus x square वाला, ठीक है, बराबर। देखो constant square minus variable square क्या होता है ये सबको पता होना चाहिए, एक्स बाई टू होता है रूट में ये पूरा जैसे कि वैसा, ठीक है, plus A square by two sine inverse x by A plus C. देखो A square minus x square है तो पहले क्या आएंगे यहाँ पे साइन इनवर्स आने वाला है, ठीक है, तो sine inverse x by A, तो अरेंज करो। देखो ए की वैल्यू टू है, एक्स की जगह क्या है यहाँ पे एक्स माइनस फाइव, तो उस हिसाब से आपको इसका आंसर लिखना है। इतना आ गया ध्यान में, इज इट क्लियर? देखो तो आगे क्या करते हैं अब हम, इसके जैसे लिखना है x by two. Here x by two तो नहीं है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एक्स की जगह क्या है एक्स माइनस फाइव है, तो उसको लिखते हैं x minus five by two. Root वाला जो पोर्शन है एज इट इज़, मतलब ये two square minus x minus five whole square, सही है। देखो plus a square by two, a square मतलब कितना है two square by two, two square by two. Sine inverse x by a, sine inverse x की जगह क्या है यहाँ पे एक्स माइनस फाइव, ए की जगह कितना है टू है। देखो ए स्क्वायर मतलब ये टू का स्क्वायर, तो ये की जगह यहाँ पे टू है, और ये plus c for the constant of integration. तो आपको पता है होना चाहिए कि इसको हम और कैसे लिख सकते हैं, x minus five by two. देखो यहाँ पे आपको सॉल्व करना है तो करो, या फिर ये टू स्क्वायर कितना था फोर, फोर बाई टू मतलब टू, यहाँ पे सीधा टू आएगा। ये sine inverse x minus five by two plus c, और ये क्या होगा यहाँ पे टू स्क्वायर फोर, वैसे ही रखो x minus five whole square, उसी फॉर्म में मैंने यहाँ पे रख दिया। तो ये होगा आंसर। तो आप चेक कर सकते हो बुक में। अगर आपको ये लिखना है फिर से तो ये काम आप कर सकते हो। यहाँ पे क्या कर सकते हो, देखो ये जो मिला है हमें two square minus x minus five whole square, अगर इसको आप सॉल्व करते हैं तो आपको क्या मिलता है। देखो अगर इसको सॉल्व किया तो क्या होता है, ये four minus x square minus ten x plus twenty five ये होता है, ठीक है। वही रिटर्न मिल जाएगा आपको, जो ब्रैकेट था, दो ब्रैकेट थे ना, वही आपको रिटर्न मिल जाएंगे। कैसे समझ लो, x minus five upon two, अगर इसको सॉल्व कर रहे हैं आप minus x square minus minus plus ten x plus minus minus twenty five, आपको पता है ये कितना हो रहा था माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये जो है ये कहाँ से मिला था आपको, ये सब चीज़ें ये मिला था आपको जो ओरिजिनल प्रॉब्लम क्या था हमारा, एक minute, two sine inverse x minus five by two plus c. ये देखो आप इधर कर रहे हैं फिर माइनस ट्वेंटी वन मिलेगा, minus x square minus x square plus ten x minus twenty one, और इधर x minus five upon two, two sine inverse x minus five by two plus c. देखो आप इसके बाद डायरेक्टली एक चीज़ लिख सकते थे, लेकिन मैंने पूरा एक्सप्लेन करके बताया यहाँ पे कैसे आ रहा है। तो बोलो ये जो है आपको कब मिला था, जब दो ब्रैकेट मल्टीप्लाई कर लिया था आपने, क्या थे ब्रैकेट वो एक्स माइनस थ्री और राइट और सेवन माइनस एक्स, तो इसके जगह आप लिख सकते हो सीधा x minus three and seven minus x, starting में जो गिवन था, ठीक है, तो वही लिखना है आपको। और ये two sine inverse x minus five by two plus c, this is our final answer. तो ये होगा हमारा final answer. Write down properly.
चलो next number seven, integral root of four to the power x in bracket four raise to x plus four और डी एक्स। देखो तो स्टार्टिंग में आपको लिखना क्या है, let I equals to, let I equals to, ये तो लिखना ही होता है, four to the power x in bracket four to the power x plus four d x. अब कैसे करते हैं इसको सॉल्व, ठीक है। देखो एक चीज़ ऑब्जर्व करो, क्या हो रहा है यहाँ पे, फोर रेस टू एक्स है, फोर रेस टू एक्स बाहर आ सकता है, ठीक है। कैसे आ सकता है देखो, तो ये बनेगा, देखो कैसे फोर रेस टू एक्स को हम लिख कैसे सकते हैं, पहले तो समझ लो। इसको बाहर निकालना है रूट के, तो स्क्वायर फॉर्म में लाओ पहले इसको, टू रेस टू एक्स का होल स्क्वायर बना सकते हो आप इसको, राइट, ठीक है। ये फोर रेस टू एक्स को कैसे बनाएंगे, टू रेस टू एक्स का स्क्वायर बना सकते हैं, ठीक है। तो इसको बाद में बनाता हूँ मैं, पहले तो ये सॉल्व कर लेते हैं, four raise to x plus four और ये डी एक्स, क्योंकि ये बाहर जाना ज़रूरी है यहाँ पे। तो अगर ये बाहर जा रहा है अभी, अभी जा सकता है, देखो स्क्वायर और स्क्वायर रूट, चलो आउट कर देते हैं स्क्वायर और स्क्वायर रूट को, ये सीधा टू रेस टू एक्स बाहर चला जाएगा, सिर्फ इतना टू रेस टू एक्स, क्योंकि ये स्क्वायर के साथ स्क्वायर रूट कैंसल, राइट। लेकिन ये जो रूट है इसके लिए तो रहेगा, ये कहीं बचने वाला नहीं है, ये तो बिल्कुल रहेगा इसके अंदर, four raise to x plus four, ठीक है। आ गया समझ में इतना? चलो डी एक्स, राइट, सिंपल है। देखो इस फोर रेस टू एक्स को मैंने कैसे लिखा, टू रेस टू एक्स का स्क्वायर, होल स्क्वायर। तो आपको पता है कि ये स्क्वायर के साथ स्क्वायर रूट हट जाएगा, यानी ये जो टर्म है बाहर आके कितने बनेंगे, two raise to x. But ये जो स्क्वायर रूट है इसको तो लगेगा ना, ये थोड़ी जाने वाला है, यह पूरा रूट कैंसिल नहीं होता है, ठीक है। तो इसके लिए तो रूट रहेगा। अभी अब, अब इसको भी कर लेते हैं हम, ठीक है, उसी तरीके से लिखेंगे टू रेस टू एक्स का square plus four can be written as two का स्क्वायर डी एक्स। ऐसा क्यों कर रहे हैं हम, पहली बात तो आपके दिमाग में ये चीज़ आएंगी, ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। देखो यहाँ पे एक फॉर्मूला है हमें x square plus a square, right. तो उसका फॉर्मूला हमारे पास है, ठीक है, वो फॉर्मेट हमें पता है, इसलिए हम उस फॉर्मेट में ये पूरा प्रॉब्लम चेंज कर रहे हैं। चलो तो अभी क्या करते हैं, अभी देखो थोड़ा सा यहाँ पे सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा। सब्सटीट्यूशन यानी इसका मतलब आपको पुट तो करना है, अब पुट क्या करने वाले हो आप, टू रेस टू एक्स को पुट कर सकते हैं टी, ठीक है। तो यहाँ we have to put two raise to x equals to t. तो जब पुट कर रहे हैं तब आप क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएशन किसकी याद आती है, डिफ्रेंशिएशन की याद आती है, ठीक है। आपको टू रेस टू एक्स, तो ए रेस टू एक्स वाला डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे अप्लाई करेंगे। क्या होता है ए रेस टू एक्स का, a raise to x log a, सही है। चलो तो करते हैं differentiation, a raise to x log a, तो two raise to x log two बनेगा यहाँ पे, और टी का d t by d x. आपको वैल्यू किसकी चाहिए, देखो टू रेस टू एक्स और इंटू डी एक्स, तो सिर्फ टू रेस टू एक्स के साथ डी एक्स कर देते हैं, two raise to x into d x equals to d t by, ये लॉग टू नीचे चला जाएगा, ठीक है, कांस्टेंट है ये, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, लॉग टू दिख रहा है कि आपको कहीं पे नहीं, तो इसलिए आप सीधा ये लिख सकते हैं। तो here we get two to the power x d x equals to d t by log two. तो ये प्रॉब्लम हो गया अभी चेंज पूरा टी वेरिएबल में, ठीक है। तो ऐसे ही सब्सटीट्यूशन में चेंजेस होते हैं, ध्यान में रखिए आप। तो I equals to integral, ये टू रेस टू एक्स और डी एक्स को हटा के हम d t by log two लिखने वाले हैं, ठीक है। और ये रूट में क्या आएगा, देखो टू रेस टू एक्स को टी पुट किया तो ये बनेगा टी का square, t square plus constant तो कभी चेंज नहीं होने वाला है, वो टू स्क्वायर ही रहने वाला है। डी एक्स और टू रेस टू एक्स इनको हटा देते हैं और कितना लिखते हैं उसके जगह d t by log two, means I have to write here d t by log two. चलो हो गया, इतना इजी था, ठीक है। अब क्या करते हैं, लॉग टू क्या है वहाँ पे, लॉग टू इज कांस्टेंट, ठीक है, वहाँ पे वेरिएबल तो है ही नहीं, लॉग टू इज कांस्टेंट। तो कांस्टेंट को हम क्या करते हैं, उठा के फेंक देते हैं Integration के बाहर, जैसे हम डिफ्रेंशिएशन में भी करते हैं। वन बाय लॉग टू चला जाएगा बाहर, ठीक है, तो वन अपॉन लॉग टू बाहर चला गया। Integration हम इसका ही करेंगे सिर्फ t square plus two square d t, ठीक है। तो कौन सा अप्लाई होगा यहाँ पे, यूजिंग इंटीग्रल रूट। देखो ये वेरिएबल है तो यहाँ पे x square plus a square वाला स्पेशल प्रूफ अप्लाई करेंगे हम, ठीक है। क्या होता है ये, वही x by two root x square plus a square plus है तो प्लस लिखो a square by two log of mod x plus root, जो है रूट वो लिखो प्लस सी। तो ये अप्लाई होने वाला है, ठीक है। सिर्फ चेंजेस क्या होंगे, यहाँ पे टी में चल रहा है तो पूरा टी में आएगा, जहाँ पे एक्स है वहाँ पे टी लिखना होगा। तो वन बाय लॉग टू यहाँ पे, ठीक है, x by two, x by two नहीं आएगा यहाँ पे, क्या होगा, देखो वन बाय लॉग टू ऐसे बाहर है तो इसको ऐसे कॉमन रखेंगे और ये पूरा ब्रैकेट करो, x by two, x by two नहीं है, टी बाई टू लेंगे हम यहाँ पे, क्योंकि एक्स की जगह किसने लिया है यहाँ पे, टी ने लिया है, क्यों, वेरिएबल यहाँ पे टी है, राइट। तो t by two root of x square plus a square नहीं, two square plus, sorry t square plus two square plus a square by two, a square by two मतलब two square by two log of mod x, sorry x नहीं आएगा, t, t plus t square by t square plus a square मतलब टू स्क्वायर, यही रूट लिखना है ना आपको यहाँ पे, प्लस सी, ओके। और ये बड़ा ब्रैकेट कंप्लीट कर दो यहाँ पे, वन बाय लॉग टू टी, देखो टी के जगह आप क्या पुट कर सकते हैं, टी के जगह आप पुट कर सकते हो two raise to x, put तो करना है हमें यहाँ पे two raise to x upon two, सही है। चलो तो ये कर लिया हमने यहाँ पे put, root T square, T square के जगह टू रेस टू एक्स का two, two raise to x का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना होता है ये फोर, ठीक है, टू का स्क्वायर फोर, ये एक टू कैंसिल हो जाएंगे यहाँ से तो ये टू बचेगा, क्योंकि टू का स्क्वायर फोर होता है, फोर बाई टू मतलब two, log of T, T two raise to x था और यहाँ पे टू रेस टू एक्स का स्क्वायर, टी स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर फोर, ठीक है, मॉड कंप्लीट, ये ब्रैकेट कंप्लीट प्लस सी हो गया यहाँ तक के, लिखो पहले यहाँ तक के, चलो तो हो गया यहाँ तक के, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सॉल्व कर लिया two raise to x to the power two, इसको हम फोर रेस टू एक्स भी लिख सकते हैं, लिखना है तो लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर लिखना है तो, नहीं तो फिर ये भी आंसर आप फाइनल कर सकते हो, ठीक है। और किसी को इसको एक्सटेंड करना है यू कैन एक्सटेंड, ठीक है, इसको फोर रेस टू एक्स लिख सकते हो आप, plus four two log two raise to x, इसको भी four raise to x plus four आप लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि टू रेस टू एक्स का स्क्वायर मतलब क्या होता है four raise to x plus c, ठीक है। तो ऐसे यहाँ तक की भी आंसर वैलिड, ठीक है, और एक्सटेंड करना है तो फिर ये स्क्वायर कर लिया हमने। चलो तो ये था क्वेश्चन, सॉरी क्वेश्चन नंबर टू का problem seven. Next, next number eight, integral in bracket x plus one root of two x square plus three d x. तो कौन से टाइप का प्रॉब्लम है समझ लो पहले तो। ये प्रॉब्लम है इस टाइप का, p x plus q linear, ठीक है। आपने ऐसा पढ़ा था, एक नीचे था a x square plus b x, ऐसे पढ़ा था आपने a x square plus b x plus c, ठीक है। वहाँ पे हमने किया था numerator equals to a into d by d x of denominator, यानी वो a x square plus b x plus c plus b किया था। उसके बाद हमने कांस्टेंट ए और बी की वैल्यू फाइंड किया था, ठीक है। तो इस, ये पहले हो चुका है, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो रूट है बाजू में है, ठीक है। तो ये फॉर्मेट कैसे होगा अभी, पी एक्स प्लस क्यू और ये इसके साइड में root a x square plus b x plus c, तो ये होगा उसका टाइप। तो इस टाइप में हम क्या करते हैं, इस टाइप के प्रॉब्लम में हम क्या करते हैं Integration सॉल्व करते वक्त, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे इसको हम ऐसे लिखते हैं, ये जो पी एक्स प्लस क्यू है इसको एक्सप्रेस करते हैं ऐसे a into d by d x of this quadratic polynomial a x square plus b x plus c plus capital B, ठीक है। देन आफ्टर फाइंड करेंगे हम ए और बी की वैल्यू। चलो तो ये तरीका है, ठीक है। तो आप पहले टाइप लिखो यहाँ पे, सब पहले ही आपको Integration सॉल्व करते वक्त, ठीक है, आप जब भी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो टाइप क्लियर रखो, यानी कौन से टाइप का ये प्रॉब्लम है सबसे पहले देखते बराबर ध्यान में आना चाहिए। यस ये टाइप का है, वो टाइप का है, सब्स्टिट्यूशन है या फिर फार्मूला बेस है, ये चीज़ें आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे इसको सबसे पहले लिखता हूँ लेबल करेंगे हम इसको आई से, let I equals to integral x plus one in root two x square plus three d x. सही है। देखो फ्रेंड्स यहाँ पे भी करना क्या है आपको, लीनियर कौन सा है, एक्स प्लस वन है, ठीक है। तो इसको एक्सप्रेस करना है। क्या करते हैं हम इसको ऐसे लिखते हैं, x plus one equals to a into d by d x of this quadratic polynomial two x square plus three plus capital B. सही है। चलो तो फिर x plus one equals to a into derivative ले लो इसका, आ, कितना हो रहा है ये टू इंटू एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स। क्यों कर रहे हैं ऐसा, देखो टू कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का होता है टू एक्स, थ्री का होता है जीरो प्लस बी। चलो इसको अच्छे से कर लेते हैं हम कैलकुलेट। टू टू ज़ा फोर, फोर एक्स बनेगा तो फोर ए एक्स, अगर ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो फिर ये इस तरीके से होगा plus b, x plus one equals to four a x plus b. अभी आप क्या करेंगे, इक्वेटिंग करेंगे बाय इक्वेटिंग कोएफिशिएंट्स, ठीक है, by equating coefficient and constants, coefficients and constant दोनों को कंपेयर कर लो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे x का कोएफिशिएंट जो है फोर ए है, यहाँ पे x का कोएफिशिएंट वन है, इसका मतलब फोर ए की वैल्यू कितनी बनेगी वन, ठीक है, four a equals to one, ठीक है, four a equals to one. और b की वैल्यू सीधी कितनी बन रही है वन, कांस्टेंट एक ही है, सिंगल कांस्टेंट वन, तो b equals to one, तो a मिलेगा हमें वन बाय फोर। आ गया समझ में? Here we get a equals to one by four, b equals to one. तो आपको आगे कैसे लिखना है इसको, देखो इसको रीडिफाइन करेंगे तो I equals to integral, देखो x प्लस वन के जगह आपको लिखना क्या है सबसे पहले समझ लो कि लिखना क्या है। Four a x plus b ये लिख सकते हो आप। देखो x प्लस वन की जगह फोर ए, ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे one by four x plus b, b कितना है कांस्टेंट वन, ठीक है। तो ये तो किसके जगह लिखा मैंने एक्स प्लस वन के जगह, ठीक है। ये जो पूरा फॉर्मेट है अगर आपको नहीं समझ में आया तो पहले इस तरीके से लिख सकते हो आप। देखो एक्स प्लस वन के जगह पहले तो ये लिखो, ठीक है, ये इस तरीके से ये वन दे दो। तो एक्स प्लस वन की जगह हम क्या करेंगे four a x plus b लिखते हैं, ठीक है। अब और इजी होगा, और ये रूट वैसे ही रखो two x square plus three, सही है अभी। और ये जो है हमने कहाँ से लिखा फ्रॉम वन, फ्रॉम इक्वेशन वन। अभी इसकी जगह वैल्यू पुट कर दो, ठीक है, इजीली पुट कर सकते हो आप। यहाँ पे वैल्यू भी आपको पता है ए की वैल्यू कितनी है, बी की वैल्यू कितनी है, तो आप पुट कर सकते हो। क्या करेंगे आप पुट, देखो integral four, what is value of a one by four, x वैसे ही रहेगा, बी कितना है वन, चलो और ये रूट लगा दो, रूट कितना है यहाँ पे two x square plus three d x.
तो ये तो लिख लिया मैंने। अभी इसके बाद सॉल्व कैसे करना है, आगे के प्रोसीजर समझ लो अच्छे से। देखो ये बहुत सारे स्टूडेंट अरे ये भाई फोर फोर कैंसिल, कोई मतलब ही नहीं ना, फिर फोर फोर कैंसिल नहीं करना है। सबसे पहली चीज़ समझ लो कि फोर और ये फोर कैंसिल नहीं करना है आपको। क्या नहीं करना है, फोर कैंसिल नहीं करना है। अगर कर लिया तो फिर एक्स प्लस वन कोई मतलब ही नहीं रहेगा, ठीक है। वो एडजस्टमेंट करके ही हमने सब चीज़ें लाई, क्योंकि इसका डेरिवेटिव देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, डेरिवेटिव यहाँ डेरिवेटिव यहाँ पे फोर एक्स होता है, ठीक है, तो वो प्रेजेंट रहना चाहिए। तो मैं ये जो वन बाय फोर है इस सबसे पहले नहीं क्या कर लेता हूँ, ये जो पूरी टर्म है ये रूट को मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, समझ लो ये ऐसे ही करना है, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। क्या कर लेता हूँ देखो, four into one by four x, one by four x, ठीक है, ये रूट को मल्टीप्लाई कर लेते हैं क्योंकि ये ब्रैकेट इसको मल्टीप्लाई है, तो ये रूट को मल्टीप्लाई कर लेता हूँ two x square plus three, बाद में वन से मल्टीप्लाई करूँगा, ये पहले डी एक्स लिख लेता हूँ, plus integral one into root, तो वन इंटू रूट कितना होगा, ये वैसे ही रूट आएगा two x square plus three d x. आ गया समझ में? देखो ये पहला जो है ये टर्म इसको मल्टीप्लाई कर लिया रूट, और ये रूट इसको भी मल्टीप्लाई कर लिया, आ गया समझ में, और Integration सेपरेट। चलो अभी इसके बाद क्या करना क्या है आपको, देखो इसका डेरिवेटिव जो है रूट में प्रेजेंट जो है उसका डेरिवेटिव क्या होता है, फोर एक्स होता है, तो फोर एक्स यहाँ पे प्रेजेंट है तो ये वन बाय फोर बाहर लिखता हूँ मैं, वन बाय फोर कॉन्स्टेंट इसको Integration के बाहर लिखता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे लिखता हूँ four x root of two x square plus three. तो ऐसे करना है, यानी जिसका डेरिवेटिव प्रेजेंट है उसको रखो, अगर आपने ये फोर निकाल दिया तो कोई मतलब नहीं, फिर बाहर वन बाय फोर तो नहीं चाहिए ना हमें यहाँ पे, इसका डेरिवेटिव क्या होता है two x square plus three का फोर एक्स होता है, तो फोर एक्स चाहिए, तो इसलिए फोर एक्स रखना है, वन बाय फोर हम बाहर लिख रहे हैं, राइट, आ गया समझ में। चलो और ये root two x square plus three d x, अभी इसको सॉल्व कैसे करेंगे, दो अलग अलग इंटीग्रल्स है, इसको I one कर लो, इसको आई टू कर लो, ठीक है, तो let I equals to I one plus I two, इसको वन कर दो, इक्वेशन सॉरी इक्वेशन टू कर दो, क्योंकि वन हो चुका था हमारा वहाँ पे। तो अब कैसे कर रहे हैं यहाँ पे आप कि I one को सॉल्व करेंगे, बाद में आई टू को सॉल्व करेंगे, तो लिखो यहाँ पे I one equals to, इसको सॉल्व कर लो पहले, one by four four x root में कितना है two x square plus three d x. सबसे पहले यहाँ पे आपको सब्सटीट्यूशन करना होगा, क्यों सब्सटीट्यूशन, देखो डेरिवेटिव प्रेजेंट है यहाँ पे इसलिए, तो put two x square plus three equals to t, इसको ही पुट कर दो टी, क्योंकि यहाँ पे डेरिवेटिव प्रेजेंट है। चलो डिफ्रेंशिएशन की याद हमें आ रही है यहाँ पे, जब भी आप Integration सॉल्व कर रहे हैं सब्सटीट्यूशन मेथड आता है तो वहाँ पे डिफ्रेंशिएशन बिल्कुल आता है। तो क्या होता है टू इंटू एक्स स्क्वायर का derivative two x, right, three का जीरो, और यहाँ पे d t by d x, तो कितना मिल रहा है हमें यहाँ पे देखो फोर एक्स, फोर एक्स ये डी एक्स कर दो इधर डी टी, तो four x d x equals to d t. तो ये चेंज कैसे होगा, I one equals to one by four constant four x d x, देखो इसको हटा के डी टी लिखेंगे और ये रूट में कितना लिखेंगे आप, टी लिखेंगे, क्योंकि देखो two x square plus three t put किया था और ये d t. Yes, one by four integral root t का आपको पता है क्या, नहीं पता है, तो t to the power one by two लिख लो यहाँ पे। अब तो पता है आपको वन बाई टू का इंटीग्रेशन क्या होगा, पावर वन बाई टू का n plus one, t one by two plus one यानी three by two, t to the power three by two upon three by two plus c, right down. तो ये टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स होगा। यस, आ गया समझ में। तो टू कितना हो रहा है वो, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो one by six t to the power three by two आ गया ना समझ में। ये x to the power n वाला रूल लगाया मैंने यहाँ पे, पावर वाला, और ये प्लस सी वन दे दो क्योंकि फर्स्ट इंटीग्रल सॉल्व कर रहे हैं, तो one by six t to the power three by two plus c one और one by six, what is value of t, क्या था t, two x square plus three to the power three by two plus c one. तो ये हो गया I one, I one की वैल्यू हमें यहाँ पे मिल गई है। अभी आई टू के लिए सॉल्व करो, ठीक है। आई टू क्या है, ये आई टू दिख रहा है आपको, what is I two, I two है यहाँ पे root integral root of two x square plus three d x. कर सकते हो आप, इजीली सॉल्व कर सकते हो इसको, समझ रहा है आपको। देखो क्या करना है यहाँ पे, टू जो है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है यहाँ पे टू, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है ये सीधा सीधा, तो x square plus a square apply होने वाला है, लेकिन टू को पहले बाहर निकालो, बाहर मतलब ये यहाँ से एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट आपको वन चाहिए, तो ये टू चला जाएगा बाहर, ठीक है। तो ये बाहर चला गया, यानी कॉमन ले लिया हमने, तो थ्री बाई टू होगा यहाँ पे, और ये डी एक्स, ये रूट टू, ठीक है, क्योंकि टू का स्क्वायर रूट कुछ निकल नहीं सकता है, कंप्लीट स्क्वायर नहीं है वो, फोर रहता तो टू होता है, लेकिन यहाँ पे टू का स्क्वायर रूट नहीं होता, रूट टू ऐसे ही निकालो, और ये रूट इसको ही रहेगा x square plus three by two d x. Three by two को स्क्वायर फॉर्म में आप लिखो, we can write easily root three का power, sorry root three by root two का पावर टू लिख सकते हैं स्क्वायर। यहाँ पे अप्लाई कर दो x square plus a square root of special integral, integral x square plus a square d x, क्या है ये x by two root of x square plus a square plus a square by two log of mod x plus root x square plus a square plus c.
चलो तो ये यहाँ पे अप्लाई करना है आपको, तो कैसे करोगे, रूट टू ओरिजिनल है यहाँ पे, रूट टू, ये आई टू निकाल रहे हैं हम, तो I two equals to root two, देखो एक्स बाई टू, तो एक्स बाई टू, ये एक मिनट, ये रूट टू है तो यहाँ पर ब्रैकेट यूज़ करना पड़ेगा आपको बड़ा। हाँ देखो x by two, x by two root as it is, क्या है रूट में, x square plus root three by two का square, root three by root two का स्क्वायर। ओके चलो तो ये हमने लिख लिया पहला part, plus a square by two, plus a square by two, यानी ये root three by root two का square upon two log of, अभी जगह नहीं है तो मुझे थोड़ा एडजस्ट करना पड़ रहा है, आप आप समझ सकते हो यहाँ पे एक्स प्लस ये फिर से रूट एक्स स्क्वायर, मैं सीधा लिख लेता हूँ अभी थ्री बाय टू, आ गया समझ में, क्योंकि x square plus a square मतलब वो आ जाएगा, और ये सी टू लिख दिया, ठीक है। फर्दर सॉल्व करते हैं हम इसको आगे, तो कैसे होगा, देखो रूट टू यहाँ पे एक्स बाई टू रूट में है एक्स स्क्वायर प्लस थ्री, क्योंकि ये रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, रूट टू का टू, प्लस थ्री बाय ये टू बन जाएगा, टू टू दा फोर हो जाएगा। आगे ध्यान में ये देखो रूट टू का स्क्वायर टू और ये मल्टीप्लाई होगा टू टू दा four, three by four log of mod x plus root में x square plus three by two, ठीक है, मॉड कंप्लीट, ये bracket complete plus C two. अभी दोनों भी वैल्यू आ गई आपके I one और आई टू की। अभी ये आप पुट कर दो इक्वेशन टू में, ठीक है, क्योंकि इक्वेशन टू लेवल किया था I one plus I two से। तो here we have to write put value of I one and I two in equation number two. लिखो put value of I one, hmm, put I one and I two in equation two. Equation two क्या था, I equals to I one plus I two. I one कितना है, one by six two x square plus three to the power three by two, ठीक है, प्लस सी वन और सी टू मिला के सी बनेगा, तो उसको लिखने की जरूरत नहीं, बाद में लिखेंगे डायरेक्ट सी। ये लिखो रूट टू, ठीक है, in bracket x by two x square plus three by two plus ये कितना है three by four log of mod x plus root x square plus three by two mod complete plus c, bracket भी कंप्लीट कर लो, ठीक है। और यहाँ पे लिखो where c equals to C one plus C two, C one और सी टू मिला के क्या बन गया सी। तो ये था क्वेश्चन, अ, प्रॉब्लम एट।
Next question number nine, integral x root of five minus four x minus x square d x. लिखो let I equals to integral x five minus four x minus x square d x. जो लास्ट प्रॉब्लम में किया था फिर से वही करना है आपको। देखो यहाँ पे लीनियर और ये जो है क्वाड्रेटिक। चलो तो फिर x को एक्सप्रेस करेंगे हम x equals to कैसे एक्सप्रेस करेंगे, a into d by d x five minus four x minus x square, ठीक है, प्लस बी। तो ए फाइव का डेरिवेटिव जीरो, फोर एक्स का फोर, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो गया, प्लस बी। चलो इसको मल्टीप्लाई कर लो, माइनस फोर ए, सही है। देखो जीरो से तो कोई फ़ायदा नहीं मल्टीप्लाई करके, जीरो ही आने वाला है। तो four a minus two a x, two a x plus capital B, और इधर है एक्स। आपको क्या करना है, एक्स के साथ एक्स को कंपेयर करना है, इक्वेट करना है। तो ये माइनस टू ए एक्स आगे रखता हूँ, minus four minus four a plus b, ये दोनों भी कांस्टेंट है, इसको एंडिंग में लिखता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, आ गया राइट। अभी आपके पास पता है कि ये कांस्टेंट है ही नहीं, तो कांस्टेंट यहाँ पे जीरो रखो, क्योंकि इसको कंपेयर करना है ना, इसको इक्वेट करना है। चलो ये देखो एक्स का कोएफिशिएंट कितना है यहाँ पे, माइनस टू है, यहाँ पे वन है, निकाल सकते हो आप। तो यहाँ पे लिखो equating, equating coefficients, equating coefficients and constants, and constants. देखो यहाँ पे कांस्टेंट प्रेजेंट नहीं था, मैंने जीरो लिखा है, लिख सकता हूँ एक्स प्लस जीरो वैसे भी एक्स ही होने वाला है, इसलिए एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ पे माइनस टू है तो माइनस टू है, यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट वन है तो यहाँ पे वन लिखो, तो a equals to minus one by two, right. और इधर क्या हो रहा है, minus four a plus b equals to zero, क्योंकि ये देखो ये कांस्टेंट है पूरा, इसके साथ जीरो कंपेयर करो। आगे ध्यान में ये कांस्टेंट नहीं क्या है, ए और बी दोनों भी, तो ये पूरा कांस्टेंट है, तो ये वेरिएबल से भी एक्स था तो बराबर एक्स वाला कंपेयर कर लिया था हमने। ए की जगह वैल्यू पुट कर सकते हो आप, क्या है, ए की value minus one by two plus b equals to zero. बोलो टू टू ज़ा four, minus minus plus four by two, मतलब ये सीधा टू लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे। आ गया ध्यान में आपके, देखो टू टू ज़ा four, minus minus plus plus two plus b equals to zero, तो b equals to minus two, कितना मिल रहा है, बी की वैल्यू माइनस टू, ए की value minus one by two. अब क्या करना है आपको पता है, एक्स की जगह क्या लिखना है आपको, ये लिखना है। कहाँ पे गया, माइनस टू, अरे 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 कहाँ गया, हाँ यहाँ पे ये देखो a minus four minus two x plus b, ये आपको लिखना है एक्स के जगह। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ, देखो कैसे लिखा था हमने, A into d by d x of denominator लिखा था, sorry d by d x of quadratic, तो एक्स की जगह ऐसे था a into derivative of this five minus, इस तरीके से भी लिख सकते हो आप, प्लस बी और ये रूट, ठीक है। ऐसे ही सीन था पूरा, five minus four x minus x square d x, क्योंकि हमने एक्स को इस तरीके से एक्सप्रेस करना है। इंटीग्रल ए की जगह वैल्यू पुट कर दो, कितना है ये माइनस वन बाय टू। अभी यहाँ पे आपको वैल्यू भी पुट करना है, फाइव सॉरी डेरिवेटिव निकालना है। फाइव का कितना था, जीरो था, ठीक है, माइनस फोर एक्स का माइनस फोर, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो हो गया इतना minus four minus two x plus b, b के जगह वैल्यू पुट कर दो, बी के जगह माइनस टू पुट करोगे आप, तो ये माइनस टू, राइट, ये ब्रैकेट कंप्लीट, ठीक है। तो इस तरीके का ब्रैकेट ले लो यहाँ पे। अभी रूट में कितना है, five minus four x minus x square d x. तो इस तरीके से सॉल्व करने के बाद आपको पता है कि ये जो पहला जो ब्रैकेट, पहला वाला टर्म है इसको मल्टीप्लाई कर लो, दूसरा वाला फिर इसको मल्टीप्लाई कर लो। क्या करते हो आप, देखो minus one by two minus four minus two x into root five minus four x minus x square d x, सही है। देखो बाद में क्या है, माइनस है, two, two into root two into five minus four x minus x square d x, ठीक है, ये इंटीग्रल, ओके आ गया समझ में। तो इंटीग्रेशन भी सेपरेट कर लिया। अभी minus one by two constant है, इसको रखो बाहर, integration minus four minus two x root of five minus four x minus x square d x, ये टू कॉन्स्टेंट है, इसको भी बाहर रखना पड़ेगा, और ये होगा five minus four x minus x square d x. चलो यहाँ तक सही है। इसको I one कर लो, इसको आई टू बता दो, ठीक है, और हम सॉल्व कर सकते हैं फाइनली। तो यहाँ पे हम लिखते हैं I one plus, sorry minus है तो माइनस कर लो यहाँ पे, I two, I equals to I one minus I two, इसको वन दे दो। अभी I one और आई टू सेपरेट सॉल्व करो, चलो राइट डाउन यहाँ तक के। देखो तो I one ये है, let I one equals to क्या था, minus one by two integral minus four minus two x in bracket five minus four x minus x square d x. Wait, चलो तो यहाँ तक हो गया था हमारा, ठीक है। तो I one को सॉल्व कर लेते हैं हम, कैसे करते हैं देखो, इसका डेरिवेटिव जो है ये प्रेजेंट है यहाँ पे, देखो फाइव का जीरो है, माइनस फोर एक्स का माइनस फोर, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो ये अंदर वाले को पुट कर देते हैं टी पुट। देखो फिर से डेरिवेटिव क्या याद आएंगे हमें, five minus four x minus x square equals to t. जब सब्सटीट्यूशन आ रहा है प्रॉपरली डेरिवेटिव अप्लाई करना है वहाँ पे, ठीक है। तो differentiate with respect to x, फाइव का derivative zero, four x, four into one, x square का two x d t by d x, right. Minus four होंगे यहाँ पे, minus four minus two x into d x equals to d t. ये डी एक्स इधर चला गया, क्यों कर रहे हैं हम ऐसा, क्योंकि minus four minus two x तो आ गया, साथ ही डी एक्स भी है, तो इसकी वैल्यू हमें डी टी मिल रही है। तो I one equals to minus one by two integral, देखो ये पूरा हटा दो, इसके जगह डी टी लिखो, और यहाँ पे क्या होगा रूट ऑफ टी, क्योंकि इसके जगह आपने पुट क्या किया था टी, और ये डी टी। इजीली सॉल्व कर सकते हैं आप अभी, ठीक है। एक मिनट, ये आई टू है ना, आई टू ये ध्यान में रखना पड़ेगा मुझे, टू है करके आगे, ठीक है। तो ये तो निकाल लेते हैं हम, देखो तो माइनस वन बाई टू इसका कैसे करते हैं हम, t to the power one by two, जैसे लास्ट प्रॉब्लम में किया था। X to the power n वाला अप्लाई करेंगे यहाँ पे, integration n plus one upon n plus one होगा इसका, तो t to the power three by two upon three by two plus c one, right. Two और टू क्या हो गया कैंसल, तो minus one by three, T के जगह आपको लिखना क्या है, ये पूरा bracket five minus four x minus x square to the power three by two, आ गया समझ में। देखो minus one by three plus c one, okay. तो I one equals to minus one by three in bracket five minus four x minus x square to the power three by two plus c one. तो ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट, यानी फर्स्ट इंटीग्रल सॉल्व हो चुका है। अब क्या करेंगे हम, इन सेकंड वाला सॉल्व करेंगे आई टू। तो आई टू के लिए क्या करना है हमें, देखो आई टू क्या है पहले तो वो लिखना पड़ेगा मुझे यहाँ पे, ये तो यही था ना आई टू, ठीक है, लेकिन यहाँ पे टू था। Let I two equals to integral था two into root five minus four x minus x square d x, right, ये था हमारा आई टू, ओके। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप, देखो सिंपल सी बात है, इसको सॉल्व करने का तरीका आपको पता है वैसे, यह क्वाड्रेटिक दिख रहा है आपको, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ये एक्स स्क्वायर पहले लिखना पड़ेगा, बाद में फोर एक्स, बाद में कांस्टेंट, ये टू बाहर कर लो, कांस्टेंट ही है तो इंटीग्रेशन के बाहर आएगा सीधा। और आपको बोला था मैंने ऐसे लिखने को, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर, ये मैंने ऐसे ही प्रॉब्लम आपको पढ़ा है, यानी इस तरीके से, ठीक है, ये मेथड यूज़ किया था मैंने, बुक का थोड़ा डिफरेंट है, अदर का पता नहीं। देखो हर एक की मेथड अलग अलग होती है, यानी पढ़ाने वाले का तरीका अलग होता है, लेकिन आंसर तो सेम आता है, ठीक है। टेक्निक्स तो अलग रहेंगी ना, अगर आप ये चैनल से वीडियो देख रहे हैं तो अलग टेक्निक मिलेंगी आपको, दूसरे चैनल से वीडियो देख रहे हैं तो अलग टेक्निक मिलेंगी। इट डिपेंड्स ऑन यू कौन सा आपको अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो minus x square minus four x plus five, तो ये माइनस को सबसे पहले हम बाहर निकालते हैं, क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट हमें सिर्फ वन चाहिए होता है, तो ये माइनस रख दिया मैंने बाहर, तो एक्स स्क्वायर बनेगा प्लस, ये माइनस का बनेगा प्लस, क्योंकि माइनस कॉमन ले लिया मैंने यहाँ पे, प्लस का बनेगा यहाँ पे माइनस, ओके, और ये डी एक्स, सही है यहाँ तक के। चलो तो अभी यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, थर्ड टर्म निकाल सकते हो। थर्ड टर्म थर्ड टर्म है हमारा one by two into coefficient of x, coefficient of x four है, ये स्क्वायर, टू टू ज़ा फोर, तो टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, तो थर्ड टर्म हमें क्या मिल रही है यहाँ पे four, plus four minus four कर सकते हैं, add and subtract, add and subtract कितना फोर, थर्ड टर्म ऐड और सब्ट्रैक्ट करेंगे हम, टू इंटीग्रल यहाँ पे देखो root of minus x square plus four x plus four, सब ऐड किया सब्ट्रैक्ट किया और ये minus five bracket complete d x. ये आंसर लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे, इसका काम पड़ने वाला है आपको। Minus one by three five minus four x minus x square to the power three by two plus c one. देखो ऐसे लिखना क्यों पड़ रहा है, क्योंकि स्पेस नहीं है यहाँ पे, मुझे ये सॉल्व करना है आगे, तो ये मुझे यहाँ से रब करना पड़ेगा, ठीक है, यस। चलो टू इंटीग्रल माइनस, ये तीन का ग्रुप, ये दो का ग्रुप, कैसे बनाओगे आप, x square plus four x, four can be written as two का स्क्वायर, आ गया ध्यान में, माइनस फोर और माइनस फाइव माइनस नाइन, इस तरीके से आप लिख सकते हो, ये ब्रैकेट कंप्लीट कर दो। ओके, देखो अभी ये क्या हो गया, a square plus two a b plus b square, शायद यहाँ पे फोर एक्स है, हाँ ये देखो, तो a square plus two a b plus b square, a plus b whole square होता है, यस। तो यहाँ पे हम लिखते हैं देखो माइनस, थोड़ा बड़ा ब्रैकेट बना लेता हूँ मैं यहाँ पे, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और नाइन को क्या लिखेंगे हम, थ्री का स्क्वायर। कौन सा फॉर्म हो गया ये देखो, ये बन गया हमारा फॉर्म कौन सा, root of x square minus a square, but अभी तक नहीं बना। देखो ये माइनस भी मल्टीप्लाई होने वाला है, तो ये साइन चेंज हो गया, यहाँ पे माइनस आएगा, ये प्लस बनेगा, तो ये अपोजिट करना पड़ेगा आपको। तो ये आई टू बड़ा लंबा सॉल्व करना पड़ रहा है हमें, ठीक है। देखो यानी जिन्होंने बेसिक अच्छे से किया है, हर एक लेक्चर अच्छे से फॉलो किया है, उनको सब समझ में आएगा, और जो सिर्फ टाइम पास के लिए ये वीडियो देख रहे हैं उनको कुछ भी नहीं समझ में आएगा। तो इसलिए प्रॉपरली वीडियो, एक एक वीडियो को प्रैक्टिस करो, यानी बराबर लिखना है आपको, नोट्स बनाना है, तभी आपको ये पूरी चीज़ें समझेंगे। टू है इंटीग्रल, रूट है, देखो अब क्या करोगे आप, ये माइनस यहाँ पे लगाओगे तो ये minus x plus two whole square, this minus minus plus three का स्क्वायर और ये डी एक्स। आप सबको पता है अगर ये थ्री स्क्वायर प्लस है तो ये पॉजिटिव वाला हम पहले लिखते हैं, थ्री स्क्वायर आएगा पहले और ये माइनस एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर आएगा बाद में। अब यहाँ पे आपको स्पेशल इंटीग्रल जो प्रूफ है वो अप्लाई करना होगा। स्पेशल जो प्रूफ है क्या है वो, root of a square minus x square वाला, ठीक है, तो वो अप्लाई कर देते हैं हम।
चलो तो हो गया यहाँ तक के। देखो तो two root of sorry minus integral integral root of three square minus x plus two whole square, क्या अप्लाई करेंगे हम, using integral a square constant का square minus x square d x. क्या था ये, साइन इनवर्स वाला था, x by two root a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a plus c, बराबर। चलो ये हम आई टू सॉल्व कर रहे हैं ना, यहाँ पे आई टू लिखना पड़ेगा। तो आई टू इक्वल्स टू ये यूजिंग, ये हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे प्रूफ, तो उसको भी मेंशन करना होता है। ये टू बाहर है, टू कर लो तो बड़ा ब्रैकेट बनाओ, एक्स बाई टू, तो एक्स नहीं, एक्स की जगह क्या है यहाँ पे x plus two by two root as it is three का square minus x plus two का होल स्क्वायर, बराबर, plus a square by two, a square मतलब three square by two sine inverse x by a, x की जगह एक्स प्लस टू है ना, राइट, आई थिंक टू ही है, हाँ टू है, अपॉन ए, ए कितना है टू, प्लस सी टू करना है आपको यहाँ पे, ब्रैकेट कंप्लीट कर लो, C two constant two, C two use करना है आपको, पहला सी वन हो चुका था। चलो तो हो गए यहाँ पे, ये टू मल्टीप्लाई कर लो अंदर, तो ये टू टू कैंसिल हो जाता है। देखो टू अगर मल्टीप्लाई कर रहे हैं आप, टू टू कैंसिल, तो यहाँ पे आएगा x plus two root three का स्क्वायर लिखना है तो नाइन लिखोगे आप। ये इसको सॉल्व करना है तो करो, नहीं तो फिर वैसे ही रखो, इट्स योर चॉइस। तो ये टू कैंसिल होगा इसके साथ, तो मल्टीप्लाई होने के बाद, तो ये थ्री का स्क्वायर कितना लिखेंगे आप, nine, sine inverse x plus two by two, okay, plus c two. तो ये हो गए आई टू की वैल्यू। अभी I one और आई टू की वैल्यू पुट कर दो इक्वेशन वन में, sorry put I one and I two in equation one, I one and I two equation one. तो क्या था, I one minus I two था वो, I one minus I two यही था। I one की वैल्यू क्या है, minus one by three, five minus four x minus x square to the power three by two minus, और ये आई टू की value x plus two, C one और सी टू को मिला के सी बना देंगे बाद में, ठीक है, तो उसका तो कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं। Three square minus x plus two whole square plus nine sine inverse x plus two by two plus c, ठीक है। तो सी और C one minus C two बना के वो सी लिख दो, कोई प्रॉब्लम तो है नहीं किसी को। चलो तो ये हो गया फाइनल आंसर।
एक मिनट, यहाँ पे थोड़ा सा आ, ये हो गया है। देखो यहाँ पे एक्स बाय ए था ना, तो मैंने ए की वैल्यू थ्री नहीं लिखी, टू लिखी। यहाँ पे थ्री करो, चेंज करो यहाँ पे थ्री, बाकी सब सही है। एक मिनट, यहाँ पे भी थ्री करना पड़ेगा आपको, x plus two by three, वही तो बोल रहा हूँ, कहीं तो भी मिस्टेक हुआ था। तो इस तरीके से ध्यान में रखो, फिर से थोड़ा सा चेक करते जाओ। तो ये हो गया फाइनल आंसर। हाँ, भले ही आप इसको ऐसे लिख सकते हो, कहाँ पे गया three square minus x plus two whole square. अगर इसको आपने पूरा सॉल्व किया तो थ्री का स्क्वायर नाइन होगा। पूरा सॉल्व करने के बाद आपको यही मिलेगा five minus four x minus x square, check कर लो, ठीक है। तो यहाँ तक के भी लिखा तो भी आपको पूरे मार्क्स मिलते हैं। चलो, तो ये था नंबर नाइन। चलो next number ten, integral integral sec square x tan square x plus tan x minus seven d x, ठीक है, ये रूट में है। तो let I equals to integral sec square x in root tan square x. क्या चीज़ एक ध्यान में आ रही है आपके, आपके दिमाग में क्या आ रहा है पहले तो बोलो। ये टेन एक्स दिख रहा है आपको, मैंने पहले ही बोला किसी टर्म का अगर डेरिवेटिव प्रेजेंट है, किसी भी फंक्शन का डेरिवेटिव प्रेजेंट है, उसको आपको क्या करना पड़ता है, पुट करना पड़ता है। फिर से याद आएंगी हमें डिफ्रेंशिएशन की, राइट। तो डिफ्रेंशिएशन क्या बोलेंगे, चलो तो यहाँ पे टेन एक्स, क्योंकि टेन एक्स का डेरिवेटिव सेक्स स्क्वायर एक्स है, तुम्हें मैं भूल जाऊंगा। Tan x equals to t, put tan x equals to t, differentiate with respect to x, ठीक है। तो यानी ये डिफ्रेंशिएशन आपको करना है, तो क्या करेंगे आप, डिफ्रेंशिएशन टेन एक्स का क्या होता है, सेक्स स्क्वायर एक्स, राइट। कभी मैं याद आऊँ तो चले आना, चले आना, आ गया डेरिवेटिव, ठीक है, आ गया वापस derivative sec square x, tan x का डेरिवेटिव सेक्स स्क्वायर एक्स, ये डी एक्स मल्टीप्लाई करेंगे हम, sec square x d x equals to d t, तो ये हो गया yes sec square x d x equals to d t. तो आई को फिर से रीडिफाइन कर रहे हैं हम, sec square x d x को हटा दो यहाँ से और इसकी जगह डी टी लिखो, और रूट में क्या आएगा, टेन एक्स की जगह t, t square plus t minus seven d t, okay. Quadratic polynomial, फिर थर्ड टर्म एड सब्ट्रैक्ट, चलो third term, third term one by two into coefficient of t कितना है वन, तो ये स्क्वायर वन बाई टू का स्क्वायर होता है वन बाई फोर, तो थर्ड टर्म आ गया one by four, add and subtract.
ये बात दिल में लाना ना, कभी मैं याद आऊँ तो चले आना, चले आना, तुम्हें मैं भूल जाऊंगा। तो हो गया यहाँ तक के। देखो तो पूरा यहाँ पे आपको क्या करना है, वन बाय फोर ऐड करना है, वन बाय फोर सब्ट्रैक्ट करना है। तो आगे हम करते हैं इसको सॉल्व। ये लिखा मैंने यहाँ पे root t square plus t minus seven, t square लिख लिया पहले, बाद में टी लिखो और बाद में क्या करना है आपको, थर्ड टर्म ऐड करना है, थर्ड टर्म सब्ट्रैक्ट करना है और लास्ट में कितना है यहाँ पे सेवन था, वो सेवन लिखना है, d t as it is. चलो हो गया इतना। नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, ये तीन का ग्रुप, ये दो का ग्रुप, ये t square plus t plus one by four का हम लिखेंगे वन बाई टू का स्क्वायर और इसका कैलकुलेशन कर लो, माइनस वन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, क्या होगा क्रॉस मल्टीप्लाई, ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन, तो minus twenty nine by four. ये ऐसे कर लिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, दोनों को मिला के एक नंबर बना लिया ट्वेंटी नाइन बाई फोर, ठीक है, एक फ्रैक्शन आ गया यहाँ पे। तो वहाँ पे बी स्क्वायर फॉर्म में लिखना है, लेकिन सबसे पहले ये सॉल्व कर लो, a square plus two a b plus b square, a plus b whole square, t बीच वाला सेम प्लस यहाँ पे वन बाई टू ये होल स्क्वायर लिखो, रूट ट्वेंटी नाइन और फोर का स्क्वायर रूट होता है टू, तो इसलिए आप इसको ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, root twenty nine by two का होल स्क्वायर और ये डी टी। अप्लाई करो आप, क्या अप्लाई करोगे आप, यूजिंग रूट ऑफ, ये वेरिएबल है तो x square minus a square d x, ठीक है। तो ये तीन स्पेशल प्रूफ जो बताए थे मैंने आपको, root of x square plus a square, root of x square minus a square और a square minus x square root वाले, ठीक है। तो ये तीनों भी आपको इस एक्सरसाइज में बहुत ज़्यादा काम आ रहा है। क्या होता है ये, x by two root of x square minus a square minus, here we have to use minus, ठीक है, तो माइनस लिखना है यहाँ पे, a square by two log of x plus root of x square minus a square plus c, बस रखो आई इक्वल्स टू, देखो एक्स बाई टू, एक्स तो नहीं है यहाँ पे, कितना है t plus one by two है, तो t plus one by two इसका नीचे अपॉन टू, ठीक है, एक्स बाई टू की जगह root of x square minus a square, तो एक्स ये t plus one by two whole square, ये रूट वैसे ही लिखना है आपको, जो है root twenty nine by two का whole square minus a square by two, यानी ये जो है पूरा root twenty nine by two का whole square upon two log x, x की जगह t plus one by two है, t plus one by two plus root, ये पूरा है लिखो t plus one by two square minus root twenty nine by two का स्क्वायर, ठीक है। तो ऐसे लिखो और उधर प्लस सी लिखना होगा आपको, ठीक है, एंडिंग में प्लस सी। अभी यहाँ पे स्पेस नहीं है, समझ लो, थोड़ा सा एडजस्ट कर लो आप।
यस, अभी आगे क्या करना है, हम्म, चलो तो आगे यहाँ पे t plus one by two है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, कितना हो रहा है वो टू टी प्लस वन, ये टू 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 जा फोर, बराबर रूट में क्या है t plus one by two, t plus one by two whole square, root twenty nine का हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, टू का square four, minus root twenty nine का हो गया ट्वेंटी नाइन, टू का स्क्वायर फोर, फोर टू ज़ा एट बनेगा। आ गया ध्यान में, देखो ये मल्टीप्लाई होता है, टू का स्क्वायर फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी ऐसा होगा four into two, log of t plus half, t plus half plus root of t plus half का स्क्वायर माइनस रूट ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर, मतलब हो जाएगा ये root twenty nine by two का स्क्वायर, तो ट्वेंटी नाइन बाई फोर हो गया यहाँ पे bracket, uh, mod complete plus c. तो इस तरीके से आपको लिखना है। बाद में आपको टी की वैल्यू भी पुट करना है। टी की वैल्यू क्या है, सेक एक्स। तो चलो इतना कर लो कंप्लीट और वो कैलकुलेशन कर लो यहाँ पे। चलो तो यहाँ तक हो गया, अब इसको आगे सॉल्व करना है। ये देखो two t plus one by four, ये जो ब्रैकेट, ये जो रूट है, ये किससे मिला है हमें, ये t square plus t minus seven से मिला था हमें, ठीक है। इसको सॉल्व करके ही, यानी इसको थर्ड टर्म बना के हमने ये लिखा था, ठीक है, पूरा फॉर्मेट ला के। तो ये पूरा रिपीट रिटर्न जाके यही लिखना है आपको, t square plus t minus seven, सही था। चलो तो ये twenty nine by four to the eight log of t plus half, ये भी सेम, देखो ये जो है यहाँ पे हमने जो लिखा वही लिखना है यहाँ पे, t square plus t minus seven mod complete plus c. T की वैल्यू पुट कर दो फाइनली, टू टी के जगह टेन एक्स आएगा, tan x plus one by four, यहाँ पे tan square x plus tan x minus seven, okay, minus twenty nine, सही है ना। क्वेश्चन चेक कर, तो एक मिनट क्वेश्चन चेक करने दो मुझे पहले तो, क्या था question, tan square x plus tan x, हाँ सही है, tan square x tan x minus seven, okay. तो लॉग टी के जगह टेन एक्स प्लस हाफ, इधर tan square x plus tan x minus seven plus c, ठीक है, ये पूरा रूट में आएगा, समझ लो ये इतना पोर्शन, ठीक है। ये जो रूट वाला था इसकी जगह टी की जगह टेन एक्स पुट कर दो, बाकी सब सही है। तो ये होगा हमारा final answer, question, uh, problem number ten is completed.
Next problem number 11, integral root of x square plus two x plus five d x. Write down. फिर से क्या है quadratic polynomial, let I equals to integral root of x square plus two x plus five d x. क्या करना है आपको, थर्ड टर्म निकालना है सबसे पहले। क्यों थर्ड टर्म, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन है तो डायरेक्टली आप थर्ड टर्म निकाल सकते हो। One by two into coefficient of x कितना है, टू होल स्क्वायर। ये कैंसल, ये कैंसल, टू टू कैंसल, मतलब ये वन का स्क्वायर वन। थर्ड टर्म क्या है, वन। तो ऐड करो और सब्ट्रैक्ट करो, ऐड एंड सब्ट्रैक्ट वन। तो I equals to integral root में है x square plus two x, इसके बाद ऐड करना है क्योंकि ये फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐड करो, माइनस वन प्लस फाइव, ठीक है, और ये डी एक्स। इंटीग्रल रूट ये क्या होता है, a square plus two a b plus b square, इसको अरेंज कर सकते हो आप वन का स्क्वायर, क्योंकि वन को हम वन के स्क्वायर में लिख सकते हैं। फाइव माइनस वन ये दोनों को मिला के कितना हो रहा है, पा-, पाँच में से अगर एक चला गया तो चार, फोर डी एक्स। यस, हो गया easy. Now here we have to apply a square plus two a b plus b square, a plus b whole square, यहाँ पे एक्स है, बीच वाला प्लस, यहाँ पे वन होल स्क्वायर। फोर को हम क्या लिखेंगे, टू का स्क्वायर। नाउ यूज हियर, क्या यूज़ करते हैं हम, क्या यूज़ करते हैं बोलो, यस ऑब्वियस है, root of x square plus a square apply करना होगा हमें यहाँ। Using root of integral root of x square plus a square d x, special proof, x by two root of x square plus a square plus a square by two log of x plus root of x square plus a square plus c. चलो तो इतना हो गया। तो अब आप x की जगह क्या करोगे, x प्लस वन पुट करोगे, ठीक है। तो x बाई टू है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे x की जगह x प्लस वन है तो x plus one by two लिखना है। Root as it is x square plus a square, यानी ये जो लिखना है x plus one whole square plus a square मतलब टू का square plus a square by two. A square कितना है यहाँ पे, two square by two log of x plus root जैसे कि वैसा x plus one whole square plus two का स्क्वायर, ठीक है। Yes, complete, mod complete, plus c, plus c लगा दो। अब क्या कर सकते हो आगे, ये देखो टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर, फोर बाई टू मतलब टू, बराबर।
तो x plus one by two. अब ये जो चीज़ है इसको अगर सॉल्व कर लिया आपने तो क्या मिल रहा है आपको, देखो x square plus two x plus one, फिर से वही मिलेंगे आपको, टू का square five, four plus one five, तो फाइव लिख सकते हैं हम यहाँ पे x square plus two x plus five, जो कि आपका प्रॉब्लम में ओरिजिनल प्रॉब्लम था वैसे ही आपको रिटर्न मिलेगा, ठीक है। यही था x square plus two x plus five, सही है। देखो यहाँ पे टू का स्क्वायर होगा फोर, फोर बाई टू मतलब टू आएगा फिर से यहाँ पे लॉग ऑफ एक्स प्लस, फिर से इसकी जगह भी यही लिखना आपको, सॉल्व कर लिया तो वही मिलेगा आपको x square plus two x plus five plus c. तो ये होगा हमारा फाइनल आंसर। चलो लिखो, मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे करो x plus root of x की जगह क्या है यहाँ पे एक्स प्लस वन है, तो एक्स प्लस वन लिखना पड़ेगा यहाँ पे, एक्स प्लस वन, यहाँ पे भी एक्स प्लस वन, ठीक है, करेक्शन है, लिखो यहाँ पे, ठीक है। नंबर ट्वेल्व क्या है यहाँ पे, integral root of two x square plus three x plus four d x. लिखो let r equals to two x square plus three x plus four d x. क्या करना पड़ेगा आपको, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन चाहिए तो टू को ले लो बाहर, ठीक है, कॉमन ले लो, तो ये कॉमन ले लो रूट में x square plus three x by two, क्योंकि कॉमन लेना मतलब डिवाइड करना होगा। अगर फोर टू से टू से डिवाइड किया फोर को कितना होता है, क्योंकि टू कॉमन ले रहे तो यहाँ पे टू बचेंगे, टू टू ज़ा फोर होता है, सही है, और ये डी एक्स। चलो थर्ड टर्म निकाल सकते हैं, लेकिन पहले रूट टू बाहर निकाल लो, ये रूट टू, रूट टू आएगा इंटीग्रल के बाहर, रूट में आएगा x square plus three x by two plus two d x. अभी थर्ड टर्म निकाल सकते हो आप, थर्ड टर्म क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन आ चुका है, one by two into coefficient of x कितना है थ्री बाई टू, तो three by two whole square कितना होता है, थ्री वन जा थ्री, टू टू जा फोर, होल स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ठीक है, नाइन बाई सिक्सटीन। तो add and subtract nine by sixteen. चलो तो आगे देखो, ये add and subtract nine by sixteen, तो नाइन बाई सिक्सटीन हमें ऐड करने वाले हैं, तो कैसे करेंगे अभी यहाँ पे देखो रूट टू है, पहले रूट टू लिखो, इंटीग्रल रूट में क्या है x square plus three x plus two हो गया, ये first second third term add करना है, नाइन बाई सिक्सटीन को ऐड करो, तुरंत सब्ट्रैक्ट करो, और लास्ट वाला क्या था ये टू लिखो यहाँ पे टू, और इधर डी एक्स। समझ में आया? चलो तो आगे करो, इसके बाद ये तीन का ग्रुप, ये दो का ग्रुप, रूट टू, देखो x square plus three x by two, मैंने बोला था आपको थर्ड टर्म को क्या करना है, आपको स्क्वायर फॉर्म में लिखना है। नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री और सिक्सटीन को लिख सकते हैं फोर, इनका होल स्क्वायर। ये कैसे करोगे आप इसका कैलकुलेशन, देखो माइनस नाइन और ये सिक्सटीन, सिक्सटीन ले लेते हैं हम, सिक्सटीन टू ज़ा thirty two upon sixteen, thirty two minus nine कर लो, कितना हो रहा है वो, थर्टी टू माइनस नाइन, चलो हो गया, कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, बराबर है ना। देखो minus nine plus thirty two upon sixteen, मतलब आपको मिलेगा थर्टी टू में से अगर नाइन चला गया तो twenty three, twenty three by sixteen. Okay, ये रूट टू इंटीग्रल, यहाँ पे A square plus two A B plus B square, A plus B whole square, x लिखो प्लस ये थ्री बाय फोर का होल स्क्वायर, यहाँ पे बचेगा twenty three, twenty three by sixteen और ये d x, twenty three by sixteen को भी आप लिख सकते हो कैसे, स्क्वायर फॉर्म में, x plus three by four whole square, twenty three को लिखेंगे आप रूट ट्वेंटी थ्री और सिक्सटीन को लिखेंगे फोर और इनका होल स्क्वायर डी एक्स। हो गया सही। अब यूज़ करो special integral root of x square plus a square वाला, ठीक है। क्या होता है ये, x by two root x square plus a square plus a square by two log of x plus root x square plus a square plus c. Okay, चलो तो ऐसे लिखने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है, ये आई के लिए आप सॉल्व कर रहे थे तो I equals to root two, देखो एक्स बाई टू है, एक्स नहीं है यहाँ पे, x plus three by four है, लेकिन बड़ा ब्रैकेट बना है यहाँ पे क्योंकि ये रूट टू मल्टीप्लाई इसी इंटीग्रल को, तो उसका जो आंसर आएगा उसको भी रूट टू मल्टीप्लाई आएगा एक्स बाई टू, तो एक्स की जगह आएगा x by x plus three by four upon two root x square plus a square, मतलब यही आएगा x plus three by four square plus root twenty three by four का square plus a square by two, a square by two मतलब root twenty three by four का square upon two. Okay, log जो मॉड है वैसे ही आएगा ये पूरा, एक्स की जगह आएगा यहाँ पे x plus three by four plus root, ये रूट रिपीट कर दो ये पूरा, x plus three by four square plus root twenty three by four, ठीक है। अभी जगह नहीं है, आप समझ लो थोड़ा, प्लस सी।
ठीक है, ऐसे करना है आपको, क्योंकि जगह कम है वहाँ पे, बोर्ड छोटा होने की वजह से थोड़ा एडजस्टमेंट कर लो। चलो तो यहाँ पे क्या कर रहे हो आप, रूट टू लिखना है, x plus four into x four x, four x plus three, यहाँ पे फोर आएगा, फोर इंटू टू, ठीक है। और ये रूट में कितना मिल रहा है आपको, ये x plus three by four, ये कहाँ से मिला सब आपको, कहाँ से मिला था आपको, एक minute, two x square plus three x plus four था, क्या था, two x square plus three x plus four था ना शायद, रूट में ही था ना, हाँ रूट में था। देखो तो ये हमने सॉल्व किया था, ये टू बाहर निकाला था ऐसे रूट टू, और ये रूट आया था x square plus three x by two plus two, तो ये इसके जगह हम लिख सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। यहाँ से हमने थर्ड टर्म वगैरह निकाला था और ये आपको मिला था, तो ये, ये इसके जगह आप ये सीधा लिख सकते हो, क्या लिखेंगे, x square plus three x by two plus two. तो ऐसे करना है आपको, डायरेक्टली लिख सकते हैं। चलो तो नेक्स्ट प्लस रूट ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर ट्वेंटी थ्री होगा, फोर का square sixteen, sixteen into two नीचे वाला, ठीक है। अगर हमने स्क्वायर कर लो, ए स्क्वायर बाई टू था, log of mod x plus three by four plus root, root में जो है वो लिखो x plus three by four का whole square root twenty nine by four का होल स्क्वायर कितना होता है, twenty three, twenty three by sixteen. अभी फिर से वही करना है आपको, इसकी जगह भी वही लिखना है। क्या लिखना है, देखो यही रूट वाली values, x square plus three x plus two, ठीक है, प्लस सी, ब्रैकेट कंप्लीट करना है ये। देखो ये रूट टू मल्टीप्लाई है इसलिए। चलो तो फाइनल कैलकुलेशन बना लो, यहाँ पे कितना हो रहा है, तो final calculations root two four x plus three, four two ज़ा एट, रूट में है यहाँ पे x square plus three x by two plus two, ठीक है, plus twenty three, sixteen two ज़ा thirty two, log x plus three by four, root में है x square plus three x by two plus two plus c. तो ये होगा हमारा फाइनल आंसर, आप चेक कर लो, ठीक है। अगर कुछ करेक्शन तो नहीं लग रहा मुझे यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने सॉल्व कर लिया है ये क्वेश्चन पूरा, राइट डाउन। चलो तो क्वेश्चन नंबर टू हो चुका है हमारा सॉल्व, एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व हो चुका है। अगले लेक्चर में हम क्वेश्चन नंबर थ्री भी सॉल्व करेंगे। Thank you for watching our video. साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.